असलाम लेकुम जी, वाल वेपर एंटी कोर से मैं हुसा फ्यूला फैजी उमीदा आप सब लोग ठीक होंगे अच्छा जी आज एक और नई सीनरी के साथ बड़ा ही जबरदस इसका फोरेस्ट का इफेक्ट है आप देख रहे होंगे फुल इसको हम 3D भी कह सकते हैं अगर आप इसको 4D, 5D हम सीनरी भी कहना चाहें तो आप इसको देखेंगे कि इसका इतना खूबशूरत इफेक्ट है आप इसको 5D तक सीनरी भी हम कह सकते हैं जिस तरह का इसका 3D effect आ रहा है सामने से sunlight भी आप आती भी देख रहे होंगे कि sunlight का भी effect इसमें बड़ा ही खुबसूरती से इन्होंने दिया हुआ है यह हमारे जमील साब जो है सीन्डी हर दफा यह मेरे साथ ही होते हैं जब भी हम सीन्डी लगाते हैं सीन्डी की पिमाईश यह अगर मैं आपको बात करूँ तो इसकी पिमाईश है जो height है इसकी 9.2 foot है अगर जो इसकी चुड़ाई की हम बात करें तो यह 13.9 foot में जो है इसकी चुड़ाई आती है इसके लिए जो हम material यूज करते हैं वो gum यूज करते हैं दूसरा है इसका जो canvas material होता है उसके उपर अगर हम आ जाएं तो यह material flux से बहुत ही change होता है यानि कि आपको जो flux में जब भी flux पे कोई चीज प्रिंट होती है न तो उस पर यह वाला effect कभी भी नहीं आता जो canvas material पे हम यह effect देख रहे हैं वो सिरफ इसी material की खासियत है कि जिस पर इतना अच्छा effect आ रहा है अगर यह भाई थोड़ा सा आगे आए अगर आपको दिखाएं कि अगर यह बिल्कुल इसकी करीब जाएंगे तो ऐसे लगेगा जैसे बिल्कुल ही यह जंगल के अंदर चलेगे हैं अगर यहां से आप इसका effect देखें तो आपको ऐसे लगेगा जैसे आप जंगल के अंदर ही खड़े हुएं इसका इतना खुबसूरत effect है ठीक है बाकि इसके बारे में अगर आप इसकी कीमत मालुम करना चाहते हैं यह made in China है पाकिसान में बिल्कुल नहीं बनती अगर पाकिसान में बनती है तो वह जाहरी बात है उस विनाइल मटीरियल पर बनेगी उस पर फिर यह effect नहीं आएगा कभी भी यह effect canvas material पर ही आता है जिसकी मशीन है अभी तक तो मैंने पाकिसान में नहीं देखी है कि किसी के पास canvas material को प्रिंट करने के लिए जो है ना मशीने आई हो मजीद information के लिए हमारे youtube channel है snack video पर आप हमसे रापता कर सकते हैं और subscribe करेंए मिलते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद अलाहाफिस और जजाक अलाहाफ